अब तो अब आप विडियों से मैं हुई मात खान और आप देखरें फून वाल लाइफ तो विवर्ज आई ये देखतें कि आज आज आप विडियों में हमारे पास कौन-कौन सी एप्स हैं विवर्ज आज की जो फर्स्ट एप्लिकेशन हमारे पास है उसका नाम है अब इस एप्लिकैशन के नाम से हमें पता लग जाता है एक वाल पेपर आप है तो आज ये इसको उपन करते हैं कि हम इसको कैसी उ sed करेंगे वहारे पास हैँमारे पास यहां पर मेन दिभर जाए करनाा है तो इस एपलिकेशन के तुरू असानी से उसको लाइक भी कर सकते हैं, आप उस wall paper को अपने friends के साथ share भी कर सकते हैं, Facebook पे, Twitter पे, Instagram पे और G Plus पे आप असानी से उसको share भी कर सकते हैं हमारे पास यहाँ पर right side पर यहाँ पर search bar का option है आप अपनी मर्जी के मताबिक इसमें wall paper भी search कर सकते हैं वीवर्स यह देखें कि हमारे पास इसमें different categories के different wall papers हैं for example अगर हम यह wall paper अपने cell phone पे apply करते हैं तो वीवर्स यह देखें कि हमारे पास यहाँ पर set as a wall paper का option है हमारे पास यहाँ पर second में जो है download का option है और third में हमारे पास इसमें like का option है अगर आपने इस wallpaper को like पे रखना है तो आप इसको like पे भी रख सकते हैं आप इसको download भी कर सकते हैं और अपने wallpaper को आप अपने cell phone की display भी apply कर सकते हैं For example, अगर हम अपने cell phone की display पे apply करते हैं तो यह आप देखे कि हम आसानी से इस wallpaper को अपने cell phone पे apply कर सकते हैं यह आप देखे कि हमारे पास इसमें सारे Wall Papers जो है Viewers, HD Resolution के Wall Papers हैं और बहुत कलरफुल से Wall Papers हैं हम ने इस Wall Papers को अपने सेलफ़ोन के Display पे Apply गिया है यह आप देखे कि हमारे पास इसमें बहुत कलरफुल से Display इसमें Show हो रहा है तो आप इस wallpapers को असानी से आप अपने cell phone के display पे apply कर सकते हैं व्यूर्ज आज की जो second application हमारे पास है उसका नाम है background HD wallpapers यह आप देखें कि इसके download जो है 50 million इसके download है और इसके rating जो है 4.66 rating है तो इस application को open करते हैं देखते हैं कि हम इस application को कैसे use करेंगे तो हमने इस application को open की यह wallpaper app है जिसमें हम HD resolution के wallpapers हमारे पास इसमें show हो रहे हैं इस application की भी same options है आप देखें कि हमारे पास left side पे menu का option है right side पे हमारे पास इसमें search bar का option है हमारे पास इसमें different categories के different wallpapers हैं इसमें तो viewers ये दोनों application almost same हैं तो देखते हैं कि इस application में हम इस wallpapers को कैसे अपने cell phone पे apply करेंगे विज़ोज हमने इस wallpapers पे click किया हमारे पास यहाँ पर download का option आ रहे हैं और set as a wallpaper पे option आ रहे हैं अगर हम इस wallpaper को अपने cell phone की display पे apply करते हैं तो हमने इसको set as a wallpaper के option पे click करना है ताकि यह wallpaper हमारे पास HD resolution में download हो जाए और यह हमारे cell phone की display पे apply हो जाए viewers ये देखें गर आपने इस wallpaper में कुछ alteration करनी हैं तो आप इस application की तुरू आसानी से इसको wallpaper में alteration भी कर सकते हैं अगर आपने इसको standard size पे रखना है तो आप इसको standard size पे रख सकते हैं अगर आपने इसको free size पे रखना है तो आप इसको free size पे भी रख सकते हैं हमने इसको free size पे रखा है अब हम इसको अपने cell phone की display पे apply करते हैं तो आप देखते हैं कि यह Sya phone के display पे कैसे apply होगा viewers इस wallpaper को हमने अपने cellphone के display पे apply किया यह आप देखें कि इसके भी B forces से बहुत झालरफुल से wallpapers है अ 170 बहुत ही ऑच्छी quality की wallpapers है viewers हमने this wallpaper को अपने cellphone के display पे apply किया या आप देखें कि हमारे पास इस पर बहुत colorful से इसके colors हमारे पास इस wallpaper के इसमें show हो रहे viewers आज की ये दोने applications हमारे पास wallpapers आप हैं के लिए कोई application आपको चाहिए तो ये दोनों applications जो है best applications है wallpaper की तो आप इसको download कीजी और हमें बताएगा कि आपको इन applications में से कोई सी application आपको अच्छी लगए viewers I hope आपको आज की apps पसंद आई होंगी आप इन apps को जरूर download कीजेगा और हमें बताएगा कि आज की apps आपको कैसे लगी so that's all for now keep watching former life Allah Hafiz